हाँ जी, नमस्कार दोस्तों, नमस्कार, सभी का स्वागत है Judiciary IQ के प्लेटफॉर्म पे। मेरा नाम है अमित आनंद। कैसे हैं आप सभी? How are you all? जी हाँ, नमस्कार नमस्कार नमस्कार। So very good morning, good afternoon, good evening सभी लोग, गुड आफ्टरनून, गुड इवनिंग। चलिए सभी लोग गुड गुड होने चाहिए और गुड गुड होते हुए आज एक टॉपिक पे हम बात करने वाले हैं। क्या उम्र के लिहाज पे भी किसी को बेल मिलती है क्या? क्या किसी की एक्सट्रीम ओल्ड एज पे क्या कोर्ट उन्हें बेल करके उन्हें छोड़ सकती है, बरी किया जा सकता है, रिलीज किया जा सकता है क्या जेल पे? यही सवाल आज हम आपके सामने लेके आते हैं और इस सवाल को पूरी तरीके से क्लियर भी करेंगे। तो सबसे पहले तो आप सभी लोग वीडियो को लाइक कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए, इस वीडियो को शेयर कर लीजिए अपने दोस्तों के साथ, और अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आ रहे हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा। चलिए देखते हैं मुद्दा क्या है। मुद्दा क्या है देखने से पहले आप सभी लोग टेलीग्राम के थ्रू मुझसे जुड़ सकते हैं फ्री मेंटरशिप के लिए। टेलीग्राम ऐप है, ऐप पे जाइए, यहाँ पे दिए गए, यहाँ पे दिए गए आप सीधा स्कैनर को आप स्कैन कर सकते हैं, या तो यहाँ पे नीचे दिए गए नाम को आप सर्च कर सकते हैं अपने टेलीग्राम ग्रुप पे, जहाँ पे आप हमसे जुड़ सकते हैं for any advices and any suggestions regarding your success. साथ ही साथ आप हमसे Judiciary IQ से जुड़ के अपने करियर एज अ जज बना सकते हैं, क्योंकि यूट्यूब पे ही आपके पास इतने सारे फ्री कंटेंट हैं जिन्हें देखने के बाद कई सारे सवाल आपको वहीं से सॉल्व हो जाएंगे। चलिए देखते हैं मुद्दा क्या है। तो मुद्दा आपके ठीक सामने दिख रहा है। सुप्रीम कोर्ट ने रेफ्यूज कर दिया है इंटरटेन करने से एक टेरर कन्विक्ट जो कि पाकिस्तान नेशनल के हैं, पाकिस्तान के रहने वाले एक टेरर, टेररिस्ट कन्विक्ट को वहां पे मनाही दे दी गई है बेल देने से। तो ये जो जनाब है ये एटी नाइन, उन्यासी कहते हैं ना, उन्नीस, एटी नाइन ईयर्स ओल्ड है, ठीक है, ये एटी नाइन ईयर्स ओल्ड है और ये सुप्रीम कोर्ट के पास पहुंचे हैं। तो सुप्रीम कोर्ट ने ट्यूसडे को रिफ्यूज किया है इंटरटेन करने से प्ली को, जो कि एक eighty nine year old Pakistani national के द्वारा किया है, जो कि हिजबुल मुजाहिदीन टेररिस्ट गुलाम नबी का नाम है। तो ये एक हिजबुल मिजा-, हिजबुल मुजाहिदीन जो टेररिस्ट ग्रुप है उनसे रिलेटेड ये व्यक्ति है गुलाम नबी, जो कि वापस अपने देश जाना चाहते हैं। ये अभी जम्मू कश्मीर के जेल में बंद है और ये वापस अपने देश पाकिस्तान जाना चाहते हैं, तो ये मांग रहे हैं कि उन्हें अब बरी कर दिया जाए, छोड़ दिया जाए। अब यहाँ पे मुद्दा क्या होता है देखते हैं। उन्नीस सौ पंचानवे में, अब देखो मुद्दा कहां से, मुद्दा है साल उन्नीस सौ पंचानवे का। साल उन्नीस सौ पंचानवे में टॉप कोर्ट सुप्रीम कोर्ट ने अवार्ड किया था rigorous life imprisonment. Rigorous life imprisonment की सजा मिली थी नाबी को। In a case related to 1995 serial blast at Republic Day function in Jammu and claimed 8 lives. Jammu में रिपब्लिक डे के दिन 26 जनवरी 1995, 26 जनवरी 1995 इस तारीख पे एक बॉम्ब ब्लास्ट हुआ था जम्मू में, जहां पे 8 लोगों की जान चली गई थी और वहां पे इनको पकड़ा गया था गुलाम नबी को, और ये कन्विक्ट भी हो गए, प्रूफ भी हो गया कि इनका ही हाथ था। अब ये जेल में चले गए हैं। As the hearing commenced, Advocate Varisha Farasat, appearing for Nabi, told a bench of Justice B R Gavai and K V Viswanathan that a petitioner whose jail term started in 1995 has been in continuous custody since then. तो साल 1995 से जब से ये जेल में गए हैं, ये बाहर निकले ही नहीं। Farasat said when Nabi was acquitted in 2009, instead of being released, Jammu and Kashmir Public Safety Act was slapped on him and he was again taken into custody. तो 2009 में जब उनको छोड़ा गया, उसके बाद दूसरे एक्ट के तहत Jammu and Kashmir public safety act के तहत उन्हें फिर से जेल में डाल दिया गया। उसके बाद next, the petitioner was acquitted by the lower court. Lower court ने छोड़ दिया, but he was never release, उन्हें कभी भी रिलीज नहीं किया गया because the main objection raised in his case was there is no remission available for terror offences. आतंकवादी ऑफेंसेस के खिलाफ कोई भी सजा यहाँ पे कम नहीं की जाती है। ये Jammu and Kashmir prison rule के जो लॉयर है उन्होंने बताया। Solicitor General Tushar Mehta appearing for the centre submitted that a petitioner is a Pakistan national who infiltrated India without any document. अब हमारे तरफ से जो सरकार है, सरकार की तरफ से पहुंचे सॉलिसिटर जनरल एसजी तुषार मेहता साहब, उन्होंने कहा कि जिनका आप यहाँ पे अर्जी लेके आई हैं वो पाकिस्तानी नेशनल है, इंडिया में चोरी छुपके से घुसे हैं, उनके पास कोई डॉक्यूमेंट भी नहीं है कि वो प्रूव कर सके कि वो भारतीय हैं। Mehta said he has been convicted by this court for carrying out bomb blast in Jammu and killing 8 innocent people. और उस व्यक्ति ने जम्मू में बॉम्ब ब्लास्ट करके 8 लोगों की जान भी ली। Questioning the maintainability of the petition, the Solicitor General said, how can we file a writ petition under Article 32? अब यहाँ पे क्लियरली कहा गया कि पिटीशन ही खारिज हो जानी चाहिए क्योंकि आर्टिकल 32 में तो वो व्यक्ति आएंगे ही नहीं। They are terrorist, वो एक आतंकवादी हैं। जब उन्हें वापस भेजा जाता है उनके देश वाले भी उन्हें एक्सेप्ट नहीं करते। अजमल कसाब को भी एक्सेप्ट नहीं किया गया था उनके देश के द्वारा, तो उन्हें भेजने का मतलब क्या बनता है, ये कहा गया मेहता साहब के द्वारा। फिर Nabi's lawyer submitted that the Jammu Kashmir government is not accepting remission because he has committed terror offences. The issue of he being Pakistan national is not there, the lawyer added. अब यहाँ पे कहा जा रहा है कि जम्मू कश्मीर की सरकार उन्हें रिलीज नहीं कर रही, ये कहते हुए, ये कहते हुए कि हमारे यहाँ जो भी टेरर ऑफेंस होते हैं उसमें जो भी सज़ा होती है उसे कम नहीं किया जा सकता। तो यहाँ पे वो पाकिस्तानी है या हिंदुस्तानी, ये तो सवाल में है ही नहीं। इस पे मेहता ने काउंट, मेहता साहब ने काउंटर किया the submission saying there can not be compassion for a terrorist, आतंकवादियों के लिए कंपैशन नहीं हो सकता। The bench then said there was even compassion for Kasab that he shouldn't be hanged. Kasab के केस में भी ये कहा जा रहा था कि उसे फांसी नहीं लगनी चाहिए। Security of the country, nation, citizen has no value. क्या देश की जिम्मेदारी, देश की जो सेफ्टी है, क्या उसकी कोई वैल्यू नहीं है? Farasat then referred to Rajiv Gandhi assassination case and said this court went ahead and directed premature release of convicts even though the crime was serious and of terrorist nature. अब यहाँ पे राजीव गांधी का जो असैसिनेशन हुआ था उससे रिलेटेड भी बात आने लगी कि राजीव गांधी के असैसिनेशन में भी हमने प्रीमैच्योर रिलीज दे दिया था, तो यहाँ पे क्यों नहीं? The bench however said there is no recommendation by the Jammu Kashmir government in this case. Jammu Kashmir government ने भी कोई यहाँ पे रिकमेंडेशन नहीं दिया है। The lawyer then withdrew the case and the matter was dismissed as withdrawn. Lawyer ने विड्रू किया और मैटर हो गया डिसमिस। नाबी एक रेसिडेंट है सियालकोट डिस्ट्रिक्ट पाकिस्तान के, जो अक्विट हो गए थे टाडा के अंदर साल 2009 में, मगर उन्हें फिर साल 2015 में एपेक्स कोर्ट ने सेट असाइड कर दिया उनका अक्विटल भी। लेटर सितंबर 30 2015 में top court awarded life sentence to him. फिर साल 2015 में इन्हें आजीवन कारावास की सजा फिर से हो गई। तो यहाँ पे उसके बाद फिर क्या होता है, 3 बॉम्ब ब्लास्ट हुए थे जहां कहां पे, तो मौलाना आजाद मेमोरियल स्टेडियम जम्मू कश्मीर में, और वहां पे मकसद था कि governor lieutenant general K V Krishna Rao की हत्या हो। He was addressing a huge gathering of about चालीस हजार लोग, चालीस हजार लोग वहां पे प्रेजेंट थे। फिर कैसे कैसे करके उन्हें राव साहब को वहां से हटाया गया, भगाया गया। The powerful blast which had occurred in the stadium, including one near the dais and another on the road outside, killed 8% and caused grievous hurt to 18%. तो 18 लोगों को चोट लगी, 8 लोगों की जान गई। और उन सभी का मुजरिम कोर्ट में आके कहता है कि अब मुझे वापस जाने दो क्योंकि बहुत समय हो गया है। क्या ये रीजनेबल है? क्या ऐसे पिटिशन को यहाँ पे इंटरटेन भी करना चाहिए? क्योंकि यहाँ पे तो सीधा मना कर दिया गया कि वो व्यक्ति पाकिस्तानी नेशनल का है, तो रिट पिटिशन कैसे फाइल कर रहे हैं और किस पॉइंट से उनका रिट पिटिशन यहाँ पे आ रहा है।
तो यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट ने उनका रिट पिटीशन को कर दिया खारिज और साथ ही साथ कहा गया कि ये डिसमिस होती है प्ली ऑन द बेसिस कि यहाँ पे टेररिस्ट के लिए हम कोई भी स्केप नहीं देते, उन्हें रेमिशन देते ही नहीं है। और जम्मू कश्मीर सरकार, जहाँ पे जम्मू कश्मीर के जो भी जेल में अभी ये टेररिस्ट वहाँ पे अपनी उम्र सज़ा काट रहे हैं, उन सरकार का भी यहाँ पे कोई भी एडवाइस नहीं दिया गया है। तो सुप्रीम कोर्ट इस मामले में इंटरफेयर नहीं करते हुए पिटीशन को डिसमिस करती है और कहती है कि टेररिस्ट को हम कोई भी ढील नहीं देने वाले हैं। साथ ही साथ आप सभी को बता दूं कि आगे आने वाले साल में बहुत सारे एग्जाम्स आने वाले हैं और उन एग्जाम की तैयारी आप हमारे साथ नीव 2.0 बैच के साथ कर सकते हैं। नीव 2.0 बैच, नीव 2.0 बैच में जुड़ने के लिए आपको सीधा यहाँ पे स्टडी IQ के वेबसाइट पे जाना है। स्टडी IQ के वेबसाइट पे जाइए और आप सीधा वहाँ पे judiciary नीव 2.0 सर्च करिए और जैसे ही आप सर्च करिएगा आपको दिखेगा कि जो कोर्स बैच है उस प्राइस पे आपको और कहीं पे उतने सारी mentorship, crux, hand written notes, साथ ही साथ लाइव एंड रिकॉर्डेड क्लासेस नहीं प्रोवाइड की जाती हैं। बट अगर मैं कहूं कि अगर आप Y seven zero seven, Y सात सौ सात कोड अप्लाई करेंगे तो आपको और भी ज़्यादा डिस्काउंट मिल सकता है। तो जुड़ने के लिए सीधा study I Q dot com website पर रेफर करिए, वाई सेवन जीरो सेवन कोड लगाइए, अमित सर यानी कि मेरे मेंटरशिप में आइए और जुड़ जाइए अगले साल के सुनहरे न्यायाधीश बनने के सफ़र पे। तो मुलाकात होगी आप सभी से अगली वीडियो में, तब तक के लिए रखिए ख्याल, टेक केयर, जय हिंद, धन्यवाद।